Hello everyone, welcome again to fine art study. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे RPSC College lecturer के क्वेश्चन पेपर का। तो इसमें इस क्वेश्चन पेपर को हम सॉल्व करेंगे। इसमें 150 क्वेश्चन है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा चित्र अजंता गुफा के मंदिर संख्या दो में चित्रित है? तो दो में जो है वो महारानी माया का स्वप्न व विचार, ये जो चित्र है ये दो में चित्रित है। उसके बाद नेक्स्ट है कि बाघ गुफा मंदिरों में चित्रों के अवशेष देखे जा सकते हैं। बाघ गुफा के कौन सी गुफाएं हैं बाघ की जिनमें कि चित्र देखने को मिलते हैं? तो वो है चार और पाँच। थोड़ा सा हम स्पीड में करेंगे वरना फिर जो वीडियो है काफ़ी लंबा हो जाएगा। अगर आपको देखना है वीडियो को आप पॉज करके आराम से देख सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन है कि बाघ गुफा चित्रों के रेखा चित्र किसने बनाए थे? तो ये बनाए थे असित कुमार हलदार। और इनके साइड में ही आप देख सकते हैं इंग्लिश में भी इनका ट्रांसलेशन है, तो जिसको भी इंग्लिश हिंदी जो सुटेबल लगे आप अपने हिसाब से देख लेना। नेक्स्ट है कि बागनी नदी किस नदी की सहायक नदी है जिसके किनारे बाघ की गुफाएं शोभायमान हैं? तो ये है नर्मदा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता गुफा मंदिर समूह में इन गुफाओं में आज भी चित्र मौजूद हैं। तो ये क्वेश्चन उसमें भी आया था, डी डी ट्रिपल एस बी में भी आया था। बहुत बेसिक से क्वेश्चन है ये सारे ही, एक दो नौ दस सोलह और सत्रह, ठीक है। तो इनमें से सबसे मेन जो है वो गुफा नंबर एक को आप बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ के जाएं और गुफा नंबर सोलह को, ठीक है, बहुत ही अच्छे से एक एक चित्र को आप बहुत अच्छे से पढ़ें, क्योंकि हर एग्जाम में मोस्टली यही जो दो हैं वो पूछी जाती हैं। ये सारी ही पढ़नी है, लेकिन सोलह और एक नंबर की जो गुफा है उनको आपको ज़्यादा डीपली पढ़ना है। नेक्स्ट है नंबर सिक्स है, बादामी में कितनी गुफाएं हैं जो एक ही पहाड़ी पर स्थित हैं? तो ये हो जाएगा चार गुफाएं। नेक्स्ट, बादामी में कौन से नंबर की गुफा चित्रों की दृष्टि से महत्वपूर्ण है? तो ये जो है वो चौथी गुफा जो है वो महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, बादामी की गुफाएं किस धर्म से संबंधित हैं? तो बादामी की जो गुफाएं हैं तो देखिए जो तीन गुफाएं हैं वो तो ब्राह्मण धर्म से संबंधित है, ठीक है, और जो एक गुफा है वो जैन जैन धर्म से संबंधित है। तो इसका जो उक्त सभी है वो राइट हो जाएगा। तमिलनाडु में तंजौर के निकट पद्दुकोटा में कौन सी गुफाएं स्थित है? तो ये हो जाएगा सीतनवासल की गुफाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चट्टानों को काटकर बनाए गए बादामी के मंदिर किस राज्य में फैले हुए हैं? तो बादामी के जो मंदिर हैं आप सबको पता है कर्नाटक में, कर्नाटक में फैले हुए हैं। ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वी भारत में पाल शैली कौन सी शताब्दी में पल्लवित हुई? तो पाल शैली जो है वो नौवीं शताब्दी में पल्लवित हुई। नौ से बारह जो इसका टाइमिंग है वो दिया जाता है, तो नौ डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाल शैली के चित्र किस धर्म व दर्शन से संबंधित हैं?
तो पाल शैली जो है उसके बौद्ध धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पाल शैली की चित्रित पोथियां अधिकतर किस सतह पर चित्रित की गई? तो ये की गई थी ताड़पत्र पर। धीमान और वित्तपाल नामक चित्रकारों को पाल शैली के संस्थापक के रूप में किसने उल्लेखित किया था? तो ये किया था लामा तारानाथ ने। नेक्स्ट है, सीतनवासल की गुफा गुफाओं में एक सुंदर कमल तालाब कहाँ पर चित्रित है? तो ये छत पर चित्रित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर सिक्सटीन, पूर्व मध्यकालीन चित्रों को अपभ्रंश शैली किसने नाम दिया था? तो अपभ्रंश शैली जो नाम है वो राय कृष्णदास ने दिया था। बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अनेक विद्वानों ने अपभ्रंश शैली को विविध नामों से संबोधित किया। तो अपभ्रंश शैली जो है उसके अन्य नाम क्या थे? तो देखिए, पाल शैली भी कहा जाता है अपभ्रंश को, पश्चिमी भारतीय शैली भी कहा जाता है, गुजरात शैली भी कहा जाता है और जैन भी कहा जाता है। तो एक नंबर इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जैन मुनियों का सर्व सर्वप्रिय ग्रंथ कल्प सूत्र किस धरातल पर चित्रित है? तो ये ताड़पत्र पर चित्रित है। ठीक है, इसका टाइमिंग है तेरह से चौदहवीं शताब्दी। नेक्स्ट है, पूर्वी भारत के किन राज्यों में पाल शैली के चित्र पाए गए हैं? तो देखिए, जो पाल शैली के तीन प्रमुख केंद्र हैं, बंगाल, बिहार और नेपाल। ठीक है, तो बंगाल, बिहार और नेपाल, बंगाल, बिहार, नेपाल, और इसके साथ ही उड़ीसा और असम भी इसमें आते हैं। तो ये आपका फर्स्ट इसका राइट हो जाएगा। एक मिनट, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कागज पर चित्रित ग्रंथ उत्तराध्ययन सूत्र कहाँ सुरक्षित है? तो ये जो ग्रंथ है ये सुरक्षित है अहमदाबाद में। ठीक है, कल्पसूत्र की अति प्राचीन चित्रित प्रति किसके पास है? तो सेठ आनंद जी कल्याण जी के पास ये प्रति पाई जाती है। नेक्स्ट है, अपभ्रंश शैली के किस ग्रंथ में नायक नायिका की प्रणय श्रृंखला पर आधारित 79 सुंदर चित्र जो है वो चित्रित हैं? तो इसका हो जाएगा बसंत विलास। नेक्स्ट है, रति रहस्य चित्रित ग्रंथ के चित्र किस विषय से संबंधित हैं? तो रति रहस्य के जो है वो कामशास्त्र से संबंधित है। नेक्स्ट है, राजस्थान में प्रथम ताड़पत्र पर चित्रित प्राप्त ग्रंथ कौन सा है? तो ये हो जाएगा श्रावक प्रतिक्रमण प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी। नेक्स्ट है, भारतीय हिंदू और विदेशी मुस्लिम कलाकारों ने मिलकर मुगल शैली को पूरी तरह से किस भूमि पर विकसित किया था? तो ये किया था भारतीय भूमि पर। मुगल शैली में डैश का अभाव है, तो आ, कौन से चित्रों का मुगल शैली में अभाव है? दरबारी, जानवर, नारी सभी या युद्ध। तो दरबारी चित्र भी बने थे, जानवर के भी, नारी सभी के युद्ध के जो दृश्य हैं वो कम बने थे। ठीक है, तो डी इसका राइट हो जाएगा। व्यक्ति चित्रों को किस शैली में बहुतायत से चित्रित किया गया था?
तो जो मुगल शैली है उसमें व्यक्ति चित्रों को अधिक संख्या में चित्रित किया गया था। धार्मिक प्रतिबंध के कारण मुगल कला डैश बन गई थी। तो मुगल कला जो है वो कैसी बन गई थी? तो ये बन गई थी दरबारी कला। नेक्स्ट है, मुगल शैली का जन्म किन शैलियों के मिश्रण का परिणाम है? तो ये हो जाएगा फारसी और भारतीय शैलियों के मिश्रण का ये परिणाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शासक का शासनकाल मुगल कला का स्वर्ण युग था? तो ये जहांगीर का जो शासनकाल था वो मुगल कला का स्वर्ण युग था। किस बादशाह का शासनकाल स्थापत्य कला का स्वर्ण युग माना जाता है? तो ये हो जाएगा शाहजहां का शासनकाल। अकबर काल की प्रथम ज्ञात चित्र श्रृंखला जो 28 इंटू ट्वेंटी टू के कागज पर संयोजित की गई थी, तो ये थी दास्तान अमीर हमजा। नेक्स्ट है, अकबर के शासनकाल के चित्रकार कौन कौन थे? तो मीर सैयद अली भी थे, दसवंत थे, बसावन थे, मुकुंद और जमाल। तो ये इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस मुगल सम्राट के समय में व्यक्ति चित्रों को, सभी को चित्रण को महत्व मिला था? तो व्यक्ति चित्र जो बनाए जाते थे, जो पोर्ट्रेट्स बनाए जाते थे, उन्हें सभी कहते थे। और तो इनका जो टाइम, जो मुगल शासक है वो अकबर के टाइम पर ये ज़्यादा बने थे। नेक्स्ट है, दक्कन शैली के चित्रों को किस, किन सल्तनत ने विशेष रूप से समृद्ध किया था? तो ये किया था आदिल शाह बीजापुर, निजाम शाह अहमदनगर और कुतुब शाह गोलकुंडा। नेक्स्ट है, दक्कन चित्रकला की किस शैली में आकृतियां एक सतह पर चित्रित की गई जिससे, जिसमें दूरी और पास का अभाव था? ठीक है, तो ये हो जाएगा अहमदनगर शैली। राजस्थान व पहाड़ी शैली के चित्रों को राजपूत चित्रकला की श्रेणी में किसने रखा था? तो ये डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने रखा था। नेक्स्ट है, दक्कन शैली के सत्रहवीं शताब्दी के चित्र कहाँ पर सुरक्षित हैं? तो ये सुरक्षित हैं सलार जंग म्यूजियम हैदराबाद में। नेक्स्ट है, मेवाड़ के प्रारंभिक व सर्वप्राचीन उपलब्ध चित्र कौन से हैं? तो ये हो जाएगा गीत गोविंद। सॉरी एक मिनट, थर्टी नाइन मेवाड़ के प्रारंभिक व सर्वप्राचीन उपलब्ध चित्र जो हैं, उपलब्ध चित्र कौन से हैं? ओके हाँ, तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा गीत गोविंद। मेवाड़ की उपशैली नाथ द्वारा का सबसे बड़ा योगदान क्या है? तो ये सबको पता है, पिछवाई चित्रण। ठीक है, नेक्स्ट है कि मेवाड़ का प्रमुख कला केंद्र तथा उपशैली शाहपुरा किस विधा में कुशलता दर्शाता है? तो ये दर्शाता है जो फड़ चित्र हैं उसमें आ, उनके अंतर्गत ये आता है। राधा के रूप में बनी ठनी का चित्रण किशनगढ़ में किस समय में प्रारंभ हुआ था? किसके समय में प्रारंभ हुआ था? ये हुआ था नागरी दास।
नेक्स्ट है, क्षेत्रीय आधार पर राजस्थानी चित्रकला का वर्गीकरण कौन सा है? क्षेत्रीय आधार पर तो ये हो जाएगा मार मेवाड़ शैली, मारवाड़ शैली, हाड़ौती शैली और ढूंढाड़ शैली। तो आपको पता है राजस्थानी शैली को चार भागों में बांटते हैं, तो ठीक है, मेवाड़, मारवाड़, हाड़ौती और ढूंढाड़, और इनके अंतर्गत जो शैलियाँ आती हैं, ठीक है, ये तो मेन शैलियाँ हैं और इनके अंतर्गत कुछ उपशैलियाँ आती हैं, जैसे ढूंढाड़ में हो गया, अलवर हो गया, इस टाइप से जो अलग अलग एरिया है वो डिवाइड किए हुए हैं। नेक्स्ट है, जोधपुर शैली में लोक कथाओं का कौन सा प्रेमी युगल सर्वाधिक चित्रित किया गया था? तो जोधपुर में जो ढोला मारू है उनके जो चित्र हैं वो काफ़ी चित्रित किए गए। नेक्स्ट है कि बूंदी महल की रंगशाला क्यों प्रसिद्ध है? तो ये भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। आराइस तकनीक या आला गिला से बनाए गए भित्ति चित्र जो वस्तु का भाग ही बन गए वो राजस्थान में कहाँ चित्रित किए गए थे? तो ये जयपुर में जो है ये पद्धति काफ़ी चित्रित थी, सॉरी फेमस थी। नेक्स्ट है, पंजाब और हिमालय की खूबसूरत वादियों में सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में कौन सी कला शैली विकसित हुई? ये बहुत कॉमन सेंस का क्वेश्चन है कि अगर आपको नहीं भी आता है तो भी आप तुक्का लगा सकते हैं कि जब पंजाब और हिमालय है ये पहाड़ी शैली में ही आएंगी, तो पहाड़ी शैली इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किशनगढ़ का कौन सा शासक नागरीदास के रूप में प्रसिद्ध था? तो वो सावंत सिंह। नेक्स्ट है, पहाड़ी चित्रकला की प्रधान विषय वस्तु वैष्णववाद के साहित्य वैष्णववाद के साहित्य से प्रेरित थी। ठीक है, तो इसका जो मतलब पहाड़ी चित्रकला की प्रधान विषय वस्तु क्या थी जो कि वैष्णववाद के साहित्य से प्रेरित थी? तो ये हो जाएगा नायक नायिका भेद। नेक्स्ट है कि 1952 में डब्ल्यू जी आर्चर ने पहाड़ी चित्रकला की विविध शैलियों को शोधपूर्ण व विश्लेषणात्मक अध्ययन में अपनी किस पुस्तक के माध्यम से प्रस्तुत किया था? तो ये किया था Indian painting in the Punjab hills. 51 है, भारतीय कला में धातु मूर्ति शिल्प का सर्व प्राचीन उदाहरण कौन सा है? तो ये है नर्तकी, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता से हमें प्राप्त होती है। तो ये धातु शिल्प का सबसे पहला उदाहरण या सबसे प्राचीन उदाहरण माना जाता है। नेक्स्ट है, सारनाथ का सिंह स्तंभ जो था वो किस सम्राट द्वारा बनवाया गया था? तो ये अशोक के द्वारा बनवाए गए थे। पहाड़ी चित्रकला में अनेक उपशैलियां दृष्टिगत होती हैं, उनमें से कौन सी शैली महत्वपूर्ण व सुप्रसिद्ध है? तो जो कांगड़ा शैली है वो सबसे महत्वपूर्ण और प्रसिद्ध है।
नेक्स्ट है, एलिफेंटा की गुफाएं किस द्वीप पर स्थित हैं? तो ये धारापुरी जो द्वीप है वहां पर ये स्थित है। मूर्तियों पर असाधारण चमक या ओप, ठीक है, तो ये किस युग की पहचान है? तो ये मौर्य काल की पहचान है या मौर्य काल की विशेषता है। सांची स्तूप की कला किस धर्म से संबंधित है? तो सांची स्तूप जो है वो बौद्ध धर्म से संबंधित है। भरहुत स्तूप का अन्वेषण या फिर खोज किसने की थी? तो ये की थी अलेक्जेंडर कनिंघम ने। गांधार मूर्ति कला के लिए कौन सा पत्थर काम में लिया जाता था? तो काला सलेटी पत्थर जो है वो काम में लिया जाता था या लिया गया। एलिफेंटा के मंदिरों में कौन से भगवान की मूर्ति मुख्य रूप से बनी हुई है? ये भगवान शिव की जो मूर्ति है वो वहां पर बनी हुई है। नेक्स्ट है, आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में अमरावती का स्तूप किस नदी के किनारे है? तो ये कृष्णा नदी के किनारे स्थित है। उत्तरी भारत की कला में सभी धार्मिक समुदायों की दृष्टि से साधारणतः किस युग की कला को शास्त्रीय चरमोत्कर्ष व स्वर्ण युग के रूप में स्थान दिया गया? तो जो गुप्त काल है उसे धार्मिक सॉरी उसे स्वर्ण युग कहा जाता है। तो गुप्त काल को स्वर्ण युग कहा जाता है। नेक्स्ट है, सुल्तानगंज बुद्ध की आदमकद प्राप्त सॉरी सुल्तानगंज बुद्ध की आदमकद ताम्र प्रतिमा किस काल की है? तो ये जो है ये गुप्त काल की है। उसके बाद नेक्स्ट है, राजस्थान में ब्लू पोट्री कला के पर्याय के रूप में किस कलाकार को जाना जाता है? तो ये जाना जाता है कृपाल सिंह शेखावत। फोर नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा, कृपाल सिंह शेखावत। नेक्स्ट है, मथुरा शैली में मूर्ति निर्माण हेतु किस पत्थर का प्रयोग किया जाता था? तो ये किया जाता था लाल बलुआ पत्थर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओके नेक्स्ट क्वेश्चन है number sixty five, Kripal Singh Shekhawat blue pottery के पिता। ठीक है, तो एक तो पहले तो ये ध्यान रखिएगा जो ब्लू पोट्री के पिता किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है कृपाल सिंह शेखावत को। ठीक है, ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? जयपुर से। और तो जो कृपाल सिंह शेखावत है उन्होंने 1960 के दशक में अपने निवास पर एक संस्था प्रारंभ की थी। उस संस्था का क्या नाम था? तो उसे कहा जाता था कृपाल कुंभ। नेक्स्ट है कि भीलों का चितेरा उपनाम किसे दिया गया है, किसे जाना जाता है? तो ये है गोवर्धन लाल जोशी बाबा। जब भी आप कोई आरपीएससी का एग्ज़ाम देते हैं फर्स्ट ग्रेड कॉलेज लेक्चर, तो उसमें राजस्थान के जितने भी आर्टिस्ट हैं, ठीक है, बहुत डीप आपको नहीं पढ़ना है कोई भी चैप्टर, उसमें आपके बहुत नॉर्मल नॉर्मल से क्वेश्चन आते हैं। तो आपको राजस्थान के जितने भी आर्टिस्ट हैं उनको बहुत अच्छे से पढ़ के जाएं, स्पेशली उनका जो जन्म है कहाँ हुआ, कब हुआ, या फिर उन्हें कोई विशेष सम्मान दिया गया, उन्हें कोई पुरस्कार दिया गया, वो सब आप ज़रूर पढ़ के जाएं आरपीएससी एग्ज़ाम के लिए। ठीक है, उनके उपनाम हो गए, जन्म कब और कहाँ हुआ, और उनके कुछ फेमस जो चित्र हैं वो सब। नेक्स्ट है कि गोवर्धन लाल जोशी बाबा का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो गोवर्धन लाल जोशी बाबा जो हैं इनका जो जन्म है वो काकरोली में हुआ था, उदयपुर में। नेक्स्ट है भैंसों के चित्रकार के रूप में किसे जाना जाता है? तो भैंसों के जो चित्रकार है <clears throat> इसे जाना जाता है परमानंद चोयल को। नेक्स्ट है चित्रकार कृपाल सिंह शेखावत को भारत सरकार द्वारा किस वर्ष में पद्मश्री पद्मश्री प्राप्त प्रदान किया गया? तो ये किया गया था 1974 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर सेवेंटी, राजस्थान ललित कला अकादमी ने भवानी चरण गुई की कला यात्रा पर एक लघु चित्र लघु चलचित्र का निर्माण किया था, तो ये किस वर्ष में किया था? तो ये किया था nineteen fifty sorry nineteen ninety five में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है देवकी नंदन शर्मा द्वारा वनस्थली विद्यापीठ में भित्ति चित्रण कार्यशाला कब प्रारंभ की गई थी? तो ये की गई थी 1953 में। बी नंबर इसका राइट आंसर है। भूर सिंह शेखावत की प्रमुख शैली थी, तो ये यथार्थवादी शैली से संबंधित थे। नेक्स्ट है चित्रकार परमानंद चोयल का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो ये 1924 में हुआ था, कोटा में। नेक्स्ट है चित्रकार राम जायसवाल का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो राम जो जायसवाल हैं इनका जन्म हुआ था मथुरा में। नेक्स्ट है राजस्थान ललित कला अकादमी द्वारा राम जायसवाल को कलाविद सम्मान कब दिया गया था? तो ये दिया गया था, ये क्वेश्चन जो है इसमें ऑप्शन नहीं है, इनको 1997 में ये सम्मान दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है चित्रकार सुरेश शर्मा का राजस्थान के किस जिले में जन्म हुआ था? तो ये कोटा में इनका जन्म हुआ था। अल्तामीरा गुफाओं का द्वार सर्वप्रथम किसने देखा था? तो देखिए अल्तामीरा जो गुफाओं का द्वार है वो एक लड़की ने देखा था, बारह वर्षीय लड़की थी आ, मारिया सांतुओला, तो उनके द्वारा देखा गया था। तो उनको अपन एक यात्री की उसमें कैटेगरी में रख सकते हैं, तो इसका एक यात्री जो ऑप्शन नंबर थर्ड है वो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है भूर सिंह शेखावत बावन वर्ष की कम आयु में किस वर्ष परलोक सिधारे थे? मतलब इनका डेथ है वो किस ईयर में हुई थी? तो इनकी जो डेथ है वो 1966 में हुई थी, 15 मार्च 1966।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांको कांटाब्रियन क्षेत्र की कला में सर्वाधिक श्रेष्ठ गुफा कौन सी है? तो ये जो लास्को की गुफाएं हैं ये सर्वश्रेष्ठ हैं। नेक्स्ट है कि अंत्येष्टि कला के रूप में किसे जाना जाता है? तो जो मिस्र की कला है उसे अंत्येष्टि संस्कारों की कला या अंत्येष्टि कला के रूप में जाना जाता है। प्राचीन मिस्र के शासकों को किस नाम से संबोधित किया जाता था? तो इन्हें फारोह के नाम से संबोधित किया जाता था। नेक्स्ट है, अल्तामिरा की छत के चित्रों को सर्वप्रथम किस बालक ने देखा था? तो ये बालिका थी एक मारिया सांतुओला, इनके द्वारा ही इन चित्रों को सबसे पहले देखा गया था। नेक्स्ट है, पहली बार ईसाई चित्र कहाँ की भूगर्भ समाधियों की दीवारों पर देखे देखे गए थे या देखा गया था? तो जो रोम है वहाँ पर ये देखे गए। नेक्स्ट, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारंभिक इकाई कला को किन भित्तियों के लिए जाना जाता है? तो भूगर्भ जो समाधियां होती हैं उनके लिए प्रारंभिक ईसाई कला को जाना जाता है। नेक्स्ट है, भित्ति पर छोटे छोटे कांच या पत्थर के टुकड़ों से आकृति चित्रण करने की तकनीक को क्या कहा जाता है? इसे मणिकुट्टिम चित्र कहा जाता है। नेक्स्ट है, उत्तरी फ्रांस की कला के लिए गोथिक शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा, तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा Vasari, option number A. Next है कि डिस्कस थ्रोवर या डिस्कोबोलस नाम का नामक शिल्प का मूर्तिकार कौन था? तो जो मायरोन थे उनके द्वारा ये जो निर्माण है शिल्प उसका निर्माण किया गया था। नेक्स्ट है, किस शैली के भवनों में बहुत कम दीवारें होती हैं? तो जो गोथिक शैली है उसकी जो भवन है उनमें दीवारें बहुत कम होती हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे रंगीन कांच की विशेष कला स्टैंड ग्लास विंडो या शीशा चित्र संयोजन के रूप में जाना जाता है? तो जो गोथिक कला है उसे ही जो स्टैंड ग्लास विंडो है उसके रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है, सिस्टाइन चैपल की छत किस देश से संबंधित है? तो ये रोम से संबंधित है। चित्र सूत्र किस पुराण का भाग है? तो विष्णु धर्मोत्तर पुराण का ये भाग है। नेक्स्ट है, गोथिक कला मूल रूप से कौन सी, गोथिक कला मूलतः कौन सी कला थी? तो गोथिक कला जो है वो वास्तुकला थी।
नेक्स्ट है, भयजीत रा, भयजीत राजा का नाम नग्नजीत क्यों पड़ा था? तो जो भय राजा भयजीत थे उन्होंने क्या किया था, नग्न आत्माओं को हराने के कारण या नग्न आत्माओं पर विजय पाने के उसमें उनका जो नाम है वो नग्नजीत पड़ा था। ठीक है, तो नग्नजीत और भयजीत दोनों एक ही के नाम हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है कि संपूर्ण बौद्ध साहित्य में कौन सा ग्रंथ सौंदर्य शास्त्र से संबंधित है? तो जो जो काम सूत्र है वो इसका राइट हो जाएगा। इसको आप एक बार थोड़ा सा कंफर्म कर लीजिएगा इस वाले को, 94 को। नेक्स्ट है, आचार्य वामन का प्रसिद्ध ग्रंथ कौन सा है? तो जो काव्यालंकार सूत्रवृत्ति है ये इनका प्रसिद्ध ग्रंथ है। नेक्स्ट है सत्यम शिवम सत्यम शिवम सुंदरम कहाँ के दर्शन का अस्तित्व है? तो ये तो सबको पता है, भारत का ही ये है। ठीक है, चित्र लक्षण किसके द्वारा चित्रित किया गया था? तो ये किया गया था नग्नजीत के द्वारा या फिर भयजीत के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कला मुख्यतः कितने भागों में विभाजित की, जो कला है वो कितने भागों में विभाजित की गई थी? तो इसका राइट हो जाएगा दो। नेक्स्ट है, ललित कला कितने प्रकार की होती है? तो ललित कला जो है वो पांच प्रकार की होती है, तो इसका हो जाएगा पाँच। नेक्स्ट है कि कला भौतिक सत्ता को व्यक्त करने का माध्यम है, ये किसने कहा था? तो ये जो कथन है, ये स्टेटमेंट है अबाउट कला, तो ये हीगेल के द्वारा कहा गया। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से अभिघटन कला कौन सी है? तो जो मूर्ति कला है वो अभिघटन कला है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि म्यूरल चित्रण हेतु कौन सा धरातल काम में लिया जाता है? तो दीवारें जो है वॉल पर ये चित्रण किया जाता है, म्यूरल या फिर भित्ति चित्रण म्यूरल। ठीक है, नेक्स्ट है कि कला सबसे पहली बार कहाँ पर प्रयुक्त हुआ था? तो कला जो शब्द है वो सबसे पहले ऋग्वेद में प्रयोग हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रसूत्र में कितने अध्याय हैं? तो चित्रसूत्र में नौ अध्याय हैं। कला ए, एक कला सृजन में यांत्रिकी कौशल के क्रियान्वयन को क्या कहते हैं? इसे टेक्निक कहते हैं, तकनीक कहते हैं इसे। नेक्स्ट है कि भित्ति चित्रण की तकनीक जिसमें गीले प्लास्टर पर रंगों का प्रयोग किया जाता है, तो ये कहलाता है फ्रेस्को बुनो तकनीक। ठीक है, गीले में तो फ्रेस्को बुनो और अगर सूखे में पूछा जाए तो फ्रेस्को सेको। निम्नलिखित में से भित्ति चित्रण की कौन सी तकनीक है? तो फ्रेस्को सेको और फ्रेस्को बुनो ये जो दोनों हैं ये दोनों ही भित्ति चित्रण की तकनीक है।
नेक्स्ट है कि चित्र सूत्र किस पुराण से संबंधित है? तो ये विष्णु धर्मोत्तर पुराण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक चित्र में क्षितिजीय रेखा क्या दर्शाती है? तो ये दर्शाती है शांति, स्थिरता, ठहराव, तो ये सब क्षितिजीय रेखा, ठीक है। जैसे ये क्षितिजीय रेखा हो गई तो ये शांति का भाव दर्शाती है, स्थिरता का भाव दर्शाती है, ठहराव का भाव जो है वो ये दर्शाती है। नेक्स्ट है, कला में प्रवाह का तात्पर्य है। इनमें से प्रवाह का तात्पर्य क्या है? तो ये है चित्र के किसी भी संयोजन में आंखों का अबोध गति से विचरण करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है number one one eleven one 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 एक सौ ग्यारह, आंखों में कौन सा स्नायु रंगों का अनुभव करता है? तो जो अक्षपटल है वो स्नायु रंगों का अनुभव करता है। कौन सा रंग प्रकाश की अधिकतम मात्रा रखता है? तो जो पीला रंग है, ठीक है, वो ए, पीला जो रंग है वो प्रकाश की अधिकतम मात्रा रखता है। नेक्स्ट है, जिसमें रंगों के साथ मोम को मिलाकर प्रयुक्त किया जाता है उसे क्या कहे जा उसे क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं एनकास्टिंग। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, तीन प्राथमिक रंग कौन कौन से हैं? तो लाल, नीला और लाल, पीला और नीला, ये तीनों ही प्राथमिक रंग है। पोत किसका गुण है? तो धरातल का गुण है ये। पोत का वर्गीकरण कितने भागों में किया जाता है? तो पोत का जो वर्गीकरण है वो तीन भागों में किया जाता है, अनुकृत, अनुकृत, सृजित, सृजित और प्राप्त। तो ये तीन जो है ये पोत के भाग हैं, नाम भी ध्यान रखिएगा इनका। नेक्स्ट है, प्रमाण को अन्य रूप में भी जाना जाता है। तो जो प्रमाण है उसे संबद्धता का सिद्धांत के रूप में भी जाना जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में काले सफ़ेद रंग के प्रयोग को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं वर्ण शून्यता। देखिए इसमें बहुत से क्वेश्चन ऐसे हैं, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो लास्ट टाइम जो फर्स्ट ग्रेड का हुआ था उसमें भी आए थे ये क्वेश्चन। तो जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं तो वो आप जो भी क्वेश्चन पेपर आपको मिले ज़रूर देख के जाएं। किसी भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं आप, सबसे पहले आप जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उस फील्ड से रिलेटेड, चाहे वो किसी भी पोस्ट के लिए हों, आप ज़रूर उनको सोल्व करके जाएं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक कला का मुख्य विषय क्या था? तो जो शिकार के दृश्य थे, आखेट के जो दृश्य थे, वो यहाँ पर मुख्य इनका सब्जेक्ट होता था। निम्नलिखित में से कौन से केंद्र प्रागैतिहासिक कला के केंद्र है? तो होशंगाबाद, मिर्जापुर, आदमगढ़, ये सभी जो है ये प्रागैतिहासिक कला के केंद्र थे। प्रागैतिहासिक चित्र किस धरातल पर चित्रित किए जाते थे? तो ये जो गुफाएं होती थी उनकी दीवारों पर ये चित्रित किए जाते थे। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट है। नेक्स्ट है कि भीमबेटका की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो भीमबेटका की गुफाएं जो है वो एमपी में स्थित हैं। पंचमढ़ी के गुफा चित्रों को खोजने का श्रेय किसे जाता है? तो डी एच गार्डन जो थे उन्होंने पंचमढ़ी के गुफा चित्रों की खोज की थी। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र मध्य प्रदेश की महादेव पर्वत श्रृंखला में स्थित है? जो पंचमढ़ी है वो महादेव पर्वत श्रृंखला में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1910 में सिंघनपुर के विशिष्ट शिला रेखांकनों को खोजने का श्रेय किसको दिया जाता है? तो ये जो है ये दिया जाता है सी डब्ल्यू एंडरसन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव द्वारा घर बनाने की कला का प्रारंभ किस काल में हुआ? तो नवपाषाण काल में जो मनुष्य है वो घर बनाकर रहने लगे थे। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक मानव ने बहुत कम रेखाओं में क्या व्यक्त किया है? तो जो अनुभूति की प्रभावशाली अभिव्यक्ति है वो इनके द्वारा व्यक्त की गई है। नेक्स्ट है, 1958 में भीमबेटका के प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज किसने की थी? तो ये की थी V C S Wakankar. Option number A इसका राइट है। नेक्स्ट है, पंचमढ़ी की पंचमढ़ी की गुफाएं किस नदी के तट पर स्थित हैं? तो पंचमढ़ी की जो गुफाएं हैं वो कावेरी नदी पर स्थित हैं। Option number B. Next है, किसने पंचमढ़ी के क्षेत्र में फिर से अधिक मात्रा में चित्र खोजकर 1948 में pre historical exploration in India में अपनी खोज को प्रकाशित करवाया था? इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट है, मैं इसका जल्दी ही आपको आंसर जो फाइंड आउट करके आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगी। अगर उससे पहले आपको किसी को पता है तो इसमें ज़रूर बताएं इसको कमेंट में। नेक्स्ट है, घोड़मंगर की गुफाएं विंध्य पर्वतमाला में किसके पास स्थित हैं? तो ये जो घोड़मंगर है ये मिर्जापुर में स्थित है। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता की प्रथम खुदाई कहाँ से प्रारंभ हुई थी? तो ये हड़प्पा से, सबसे पहले हड़प्पा को खोदा गया था, उसके बाद मोहनजोदड़ो को, तो हड़प्पा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी के नागरिकों द्वारा कौन सी धातु बहुतायत में प्रयोग में लाई जाती थी? तो जो वैसे तो जो ब्रॉन्ज आता है, कांस्य आता है, उसकी यहाँ पर अधिकता थी, तो ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पर तांबा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से प्रागैतिहासिक गुफा चित्रों की महत्वपूर्ण विशेषता थी? वैसे तो इसका जो आंसर है वो उक्त सभी होना चाहिए। बाकी देखो क्या ए भी सही है इसका और उक्त सभी भी, या फिर ए, इन दोनों में से कोई भी आंसर की में देखना पड़ेगा कि क्या आएगा। नेक्स्ट है, कनिंघम ने हड़प्पा टीला किस वर्ष में खोजा था? तो ये खोजा था 1978 में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। हड़प्पन लिपि को किस नाम से जाना जाता था? तो इसे जाना जाता था हायरोग्लिफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त वस्तुओं में सर्वाधिक रोमांचक नर्तकी की मूर्ति यह किस पदार्थ से बनी थी? तो ये ब्रॉन्ज की बनी हुई थी। बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं ये, और दो चार टॉपिक तो ऐसे हैं जो हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, आप कोई भी एग्ज़ाम दो। तो इसका जो राइट है वो हो जाएगा कांस्य। नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त महत्वपूर्ण मूर्तियों में दाढ़ी मूछ युक्त सिर पर गोल अलंकरण धारण किए तथा बाएं कंधे पर शॉल लिए एक आवाक्ष प्रतिमा है, उसे किस रूप में जाना जाता है? तो ये आपको पता होगा कि एक जो पुजारी की मूर्ति है, ठीक है, जो ध्यान अवस्था में है, ठीक, और जिसका जो लेफ्ट शोल्डर है वहाँ पर एक शॉल है जो कि त्रिफुलिया उसमें अलंकरण बना हुआ है। त्रिफुलिया मतलब जो डिजाइन है शॉल के अंदर वो बने हुए हैं, तो त्रिफुलिया के नाम से भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस जो पुजारी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वेलारे की गुफाओं की खोज 1892 में किस अंग्रेज ऑफिसर ने की थी? तो ये की थी एफ फासेट ने। नेक्स्ट है, जोगीमारा की गुफाएं रायगढ़ पर किस क्षेत्र में स्थित हैं? तो सरगुजा क्षेत्र, सरगुजा जनपद में ये स्थित है। सीताबोंगरा किस लिए प्रसिद्ध है? ये नाट्यशाला थी। नेक्स्ट है, अजंता गुफाओं के प्राचीनतम मठों में से एक है, भारत के प्राचीनतम मठों में से एक है। यह गुफा मंदिरों का समूह महाराष्ट्र के किस जिले में स्थित है? ठीक है, तो सबसे पहले तो अजंता की जो गुफाएं हैं वो महाराष्ट्र में स्थित है और महाराष्ट्र के औरंगाबाद में ये स्थित हैं। जो लास्ट टाइम उसमें यूपी टीजीटी पीजीटी का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी पूछा गया था कि अजंता गुफाएं कहाँ पर है, तो वहाँ पर महाराष्ट्र ऑप्शन में ना देकर औरंगाबाद ऑप्शन में दिया गया था। तो ये दोनों ही नाम आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, सतपुड़ा की पहाड़ियों की अर्धचंद्राकार घाटी जहाँ से बागोरा नदी घूमती है कौन से मंडप पर स्थित है? तो ये हो जाएगा अजंता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के उत्कृष्ट अवशेषों में व्याप्त व्यापक विस्तार में मिले अवशेष किसके हैं? तो जो सुव्यवस्थित नगर योजना है ये सबसे ज़्यादा प्रमाण जो सिंधु घाटी सभ्यता में मिले हैं वो एक सबसे पहले तो यहाँ पर जो नगर योजना है वो सुव्यवस्थित थी, ये एक शहरी योजना थी। ठीक है, ग्राम, ये कई बार क्वेश्चन मैंने देखा है कि पूछा जाता है सिंधु घाटी सभ्यता कैसी वो सभ्यता थी, नागरिक सॉरी शहरी या फिर ग्रामीण, तो ये एक शहरी थी और यहाँ पर सुव्यवस्थित नगर योजना सबसे अधिक देखने को मिलती है।
के नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट फाइव क्वेश्चन है। उत्कृष्ट चित्र जिसे सामान्यतः मरती हुई राजकुमारी नाम से जाना जाता है, अजंता की किस गुफा में है? तो ये मरती हुई राजकुमारी या फिर मरणासन राजकुमारी, दोनों में से कोई भी नाम आपको दे सकते हैं। तो ये अजंता की बहुत ही फेमस चित्र है, अजंता की गुफा नंबर सोलह में, सॉरी सोलह में है ये। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, चट्टानों को काटकर बनाए गए गाँव बाघ गुफा मंदिर मध्य प्रदेश के धार जिले में किस नदी के तट पर है? तो बाघ जो गुफाएं हैं वो बागनी नदी के तट पर हैं। नेक्स्ट है, बाघ बाघ के गुफा मंदिर तीन को प्राय किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए जो बाघ गुफा में जो टोटल जो पांच गुफाएं हैं, टोटल नौ गुफाएं हैं यहाँ पर, ठीक है, नौ गुफाएं हैं, जिनमें से जो पहली गुफा है वो है ग्रह गुफा, ग्रह गुफा पहली। जो सेकंड है वो है पंच पांडु, पंच पांडु। जो थर्ड गुफा है वो है हाथी खाना, हाथी खाना। जो फोर्थ गुफा है वो है रंग महल, रंग महल मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है वो है रंग महल, ठीक है, हॉल ऑफ कलर्स। तो रंग महल सबसे मुख्य है। और सबसे लास्ट में जो है वो है नंबर फाइव पे, वो है पाठशाला। तो घर से पांच पांडु हाथी पर बैठकर रंग महल से होते हुए पाठशाला गए, लेकिन जो सिक्स सेवन एट नाइन है वो उनका मार्ग अवरुद्ध है, ठीक है। तो पाठशाला गए लेकिन आगे का मार्ग अवरुद्ध मिला। तो ये बहुत ही आसानी से आपको याद हो जाएंगी। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हाथी खाना। नेक्स्ट है कि बाघ में कुल कितने गुफा मंदिर हैं? तो जो बाघ गुफा है उसमें नौ गुफाएं हैं। और लास्ट क्वेश्चन है, बोधिसत्व पद्म पाणी का चित्र अजंता के किस गुफा नंबर के मंदिर में चित्रित है? तो गुफा संख्या जो एक है वहाँ पर आपको पद्म पाणी, जो बोधिसत्व पद्म पाणी का जो चित्र है वो देखने को मिलता है। तो ये था FIRST PAPER. जल्द ही आपको जो सेकंड पेपर है उसका भी सॉल्यूशन मिल जाएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा। डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, इस क्वेश्चन पेपर को भी आप ज़रूर से सोल्व करके जाएं, कोई ना कोई क्वेश्चन आपका ज़रूर रिपीट होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।